स्टूडेंट्स यस बेटा, आज हम करेंगे हमारा लेसन नंबर 18 क्या है? गेम्स we play games जो खेल हम लोग क्या करते हैं? खेलते हैं। प्ले मतलब होता है खेलना। यस देखिए, क्या है? We all love a playing games हम लोग सबको क्या है? गेम्स खेलना पसंद है। Playing is a good exercise और जो खेलना होता है वो क्या होती है? काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज होती है। शारीरिक क्या होता है? हमारे लिए क्या होता है? ज़रूरी होता है। While playing we spend our time with our friends जब हम लोग खेलते हैं तो हम क्या करते हैं? अपना जो टाइम है हमारा जो, वो किसके साथ? हमारे फ्रेंड्स के साथ क्या करते हैं? बांटते हैं। ठीक है नेक्स्ट टॉपिक देखिए गेम्स खेल। ठीक है कौन कौन सी गेम्स हम लोग खेलते हैं? Games are the activity which keep us fit and active game क्या होती है? ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं, गतिविधियाँ होती हैं, जो हमें क्या रखती हैं? फिट रखती हैं, तंदुरुस्त और एक्टिव काफ़ी ज़्यादा चुस्त रखती हैं किसी भी काम को करने के लिए। They relax our mind and make us fresh ये हमारे दिमाग को रिलैक्स करती है, आराम देती है और हमारी बॉडी को क्या करती है? फ्रेश कर देती है, ताज़ा कर देती है। We have to follow to a set of rules while playing a game हमें क्या करना चाहिए? किसी भी गेम को, किसी भी खेल को खेलने से पहले क्या कुछ रूल को समझ लेना चाहिए और फिर उन्हें क्या करना चाहिए? खेलना चाहिए। ठीक है? Some games involve a lots of physical activities कुछ गेम्स ऐसी होती हैं जिसमें काफ़ी ज़्यादा क्या होता है फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ होती हैं। काफ़ी ज़्यादा आपको दिमाग का यूज़ करना पड़ता है, आपको अपनी बॉडी का यूज़ करना पड़ता है। Which make a strong and healthier जो हमें क्या करती है स्ट्रॉन्ग मज़बूत और हेल्दी बनाती हैं तंदुरुस्त बनाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे बेटा हम लोग कोई फुटबॉल खेलता है या फिर कोई दौड़ लगाता है तो ये कैसी गेम्स हैं जो हमारी फ़िज़िकल हमारे शारीरिक तौर पर हमें काम देती हैं। जितना ज़्यादा हम लोग एक्टिव रहते हैं, उससे क्या होता है, हमारी बॉडी उतनी ही एक्टिव बन जाती है। Some games do not involve such an activities कुछ गेम ऐसी होती हैं जिनके अंदर हमें ज़्यादा पार्टिसिपेट करने की ज़रूरत नहीं होती है। मतलब आप अपनी बॉडी का ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, आप क्या करते हो, सिर्फ अपना माइंड का यूज़ करते हो। Hence people of all age group can play these games तो ऐसी जो गेम्स होती हैं वो क्या है, किसी भी एज ग्रुप के लोग क्या कर सकते हैं, खेल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे बेटा कैरम बोर्ड है, चेस है या फिर लूडो है, ये गेम्स कैसी होती हैं, इसमें बॉडी का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करते हैं, आपको अपने माइंड का इस्तेमाल करना होता है और क्या गेम्स को खेलना होता है। तो इस गेम को कोई भी खेल सकता है क्योंकि इसमें भाग भागना या दौड़ना तो नहीं होता है, तो कोई भी इसको क्या कर सकता है, खेल सकता है। Indoor and outdoors are two type of games that we play. Indoor मतलब जो घर के अंदर खेलने वाली एंड आउटडोर जो घर के बाहर खेलने वाली, क्या दो अलग अलग टाइप्स की गेम्स होती हैं। ठीक है, फर्स्ट है बेटा इंडोर। इंडोर क्या है, जो घर के अंदर बैठकर हम लोग खेल सकते हैं।
Games that are played inside a building ऐसी गेम्स जो हम किसी बिल्डिंग के अंदर खेल सकते हैं, किसी घर के अंदर खेल सकते हैं, वो कौन सी होती हैं? Indoor games. We play indoor games even during a bad weather. हम लोग जो इंडोर गेम्स होती हैं वो तब भी खेल सकते हैं जब जो वेदर हो वो कैसा हो, ख़राब मौसम हो। ठीक है, carrom, Monopoly, chess, Scrabbles, ludo, ऐसे के अलग अलग एग्जाम्पल हैं इंडोर गेम्स के। जैसे कैरम बोर्ड है, लूडो है, स्क्रैम्बल है, चेस है, ये ऐसी गेम है जिसको हम घर के अंदर कभी भी खेल सकते हैं। गर्मी के अंदर, सर्दी के अंदर, बारिश, किसी भी मौसम के अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, खेल सकते हैं। सेकंड नंबर कौन से है बेटा? नेक्स्ट है बेटा, games such as a carrom and scramble increase our ability to concentrate. जैसे बेटा कैरम बोर्ड जो हम लोग कैरम खेलते हैं या फिर स्क्रैम्बल होते हैं, इसमें क्या करते हैं, ये हमारी एबिलिटी कंसंट्रेट किसी भी चीज़ के ऊपर ध्यान केंद्रित करने की पावर को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। ठीक है, such game such as chess and jigsaw puzzle increase your memory. लेकिन जो चेस है या फिर जैसा पजल है, ये क्या है, हमारी मेमोरी को इंक्रीज करते हैं। इसके अंदर हमें हमारे दिमाग का इस्तेमाल करना होता है और क्या करना होता है, गेम को खेलना होता है। Table tennis is an example of indoor activities that involve a physical activity. और टेबल टेनिस ही एक ऐसी गेम है जिसके अंदर फिजिकल एक्टिविटी की यूज होती है और ये क्या है, एक इंडोर गेम है। ठीक है, next one is outdoor game. Yes, outdoor games कौन सी होती हैं? आउट मतलब बाहर, और आउटडोर गेम्स जो घर के बाहर खेल सकते हैं। Game that we play usually outside in an open ground. ऐसी गेम्स जो हम लोग घर के बाहर ओपन ग्राउंड के अंदर खेलते हैं वो कौन सी है? Outdoor game. इसके एग्जाम्पल कैसे हैं? जैसे फुटबॉल, क्रिकेट, बास्केटबॉल क्या इसके एग्जाम्पल है आउटडोर गेम्स के। These outdoor games need a lots of physical activities. In outdoor game के अंदर हमें क्या काफ़ी ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी करनी पड़ती है, काफ़ी ज़्यादा हमें अपनी शरीर का यूज़ करना पड़ता है। And these games are played in the groups. और ये गेम्स जो होती हैं किसमें खेलनी पड़ती हैं? ग्रुप्स के अंदर। ठीक है, आपको छोटे छोटे ग्रुप बनाने पड़ते हैं और उनके अंदर खेलते हैं। They teach us a work of as a team. और ये हमें क्या बताती हैं? टीम वर्क का बारे में बताती हैं कि कैसे एक जो टीम है वो क्या कर सकती है, किसी भी गेम को खेल सकती है। ठीक है, नेक्स्ट है बेटा ओक्टा द चैलेंज. नीचे देखिए क्या है, इंक्वायरी करना है और इनको राइट करना है। How many players are in a football team. आपको ये बताना है कि फुटबॉल टीम के अंदर टोटल कितने प्लेयर होते हैं, मतलब एक साइड की जो फुटबॉल टीम होती है उसके अंदर कितने प्लेयर होते हैं, तो उसके अंदर कितने प्लेयर होते हैं, इलेवन प्लेयर्स। ठीक है, नेक्स्ट है how many players are in a cricket team.
आपको ये बताना है कि क्रिकेट टीम के अंदर कितने प्लेयर्स होते हैं? तो क्रिकेट की एक टीम के अंदर कितने प्लेयर होते हैं? इलेवन प्लेयर्स। तो इसमें भी क्या आएगा? Eleven players. Next one is how many players are there in an basketball team? आपको ये बताना है कि बास्केटबॉल टीम के अंदर टोटल कितने प्लेयर्स होते हैं। तो बास्केटबॉल टीम के अंदर टोटल प्लेयर कितने होते हैं? फाइव प्लेयर्स। ठीक है, तो ये लेसन आप रीड करेंगे। ठीक है बेटा, थैंक यू.